मेरे परिवार जनों, आज पूरी दुनिया भारत का लोहा मान रही हैं, मान रही हैं, भारत का लोहा मान रही हैं, हम दुनिया की पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बन चुके हैं, और बहुती जल्द भारत तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत के रुप में अपने आपको प्रस्थापित करेगा, भारत का चंद्रयान बहां पहुँचा है, जहां दुनिया का कोई देश पहुँच नहीं पाया, भारत में एतिहासी G20 सम्मेलन हुआ, जहां पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़े बड़े फैसले हुए, आपको लगता है, आज दुनिया में हिंदुस्तान का नाम बढ़ रहा है, आपको लगता है, लगता है तो बताईए, लगता है, सत्पुच में लगता है, दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है, अमेरिका में भी बज रहा है, यूके में भी बज रहा है, औस्ट्रेलिया में भी बज रहा है, यूरोप में भी बज रहा है, एशिया में भज रहा है, आपको घर्व हो रहा है, खुशी हो रही है, संतोस हो रहा है, ये सब किसके कारण हो रहा है? किसके कारण हो रहा है, किसके कारण हो रहा है, आपका जबाब पूरी तरह गलत, जी नहीं, ये मोदी के कारण नहीं, बल्कि ये कमाल आपका एक वोट कर रहा है, ये आपके कारण हो रहा है, क्योंकि आपने एक वोट दे कर, दिल्ली में स्थीर और मजबुत सरकार बनाई, इसलिए आज भारत हर मादान में जीत रहा है, मेरे परिवार जनों, एक तरफ तो भारत दुनिया में अग्रण ही बन रहा है, दूसरी तरफ राजस्थान में बीते पाँच वर्स में क्या हुआ, क्या हुआ, पांच साल में क्या हुआ, पांच साल में जो बरबादी हुई इसके लिए जिम्मेवार कौन है, राजस्थान को पीछा धके लिए जिम्मेवार कौन है, राजस्थान के नवजवानों का भविश्य बरबाद करने वाले कौन है, यहां कॉंग्रेस ने राजस्तान को बेस्ट आचार दंगों और अपराधों में अग्रणी बना दिया है और इसलिए राजस्तान कह रहा है इसलिए राजस्तान कह रहा है जादुगर जी कौनी मिले बोट जी